हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने amazing recipes में।
दोस्तों, नेपाल से ओरिजिन हुई ये रेसिपी जो कि इंडिया के हर कोने में फ़ेमस हो चुकी है, वही रेसिपी आज हम बनाएँगे। सबसे आसान और बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली ये लेस ऑयल रेसिपी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और स्पेशली बच्चे इस रेसिपी को बड़े ही मज़े से खाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम डो रेडी करेंगे। मैंने यहाँ दो बाउल maida लिया है, आप चाहें तो आटा भी ले सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे, तीन से चार चम्मच ऑयल डाल लेंगे ताकि डो एकदम सॉफ्ट बने। अब इन ऑयल और नमक को maida में अच्छी तरह से मिला लेंगे। इस तरह से हथेलियों से आप इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लें। नेक्स्ट हम पानी ऐड करते जाएँगे और चपाती जैसा डो बनाकर तैयार कर लेंगे। डो को ज़्यादा पतला या ज़्यादा टाइट बिल्कुल नहीं रखेंगे, उसे बिल्कुल चपाती जैसा डो हम बनाते हैं ना, वैसा ही लगाएँगे। अब इसे करीब 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख देंगे ताकि अच्छी तरह से भीग जाए। तब तक हम स्टफिंग रेडी करते हैं। कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम करके उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा चटकने पर उसमें एक चुटकी हींग डाल लेंगे। अब एक मीडियम साइज़ की चॉप की हुई प्याज डाल लेंगे और उसे ब्राउन होने तक भून लेंगे। जब प्याज ब्राउन हो जाए तब इसमें हाफ़ के जी ग्रेट की हुई cabbage डालेंगे और फिर से इसे भून लेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और एक चम्मच garam masala डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। कोई ज़्यादा फालतू मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, इन्हें, इन्हीं से इस रेसिपी का टेस्ट बढ़िया आ जाता है। स्टफिंग को ठंडा होने देंगे। अब इस साइज़ की maida की लोई लेंगे, maida डस्ट कर लेंगे और पूरे के साइज़ का बेल लेंगे। अगर ये परफेक्ट राउंड ना बने तो कोई बात नहीं। अब इसमें एक चम्मच स्टफिंग रखेंगे और कुछ इस तरह से बाइंड करते जाएँगे। ऊपर के एक्स्ट्रा maida के पार्ट को हटाकर फिर से डो में मिला लेंगे। इस तरह से सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में पानी गरम करके उस पर छलनी रखेंगे जिससे हम इन्हें स्टीम कर सकें और छलनी पर ऑयल स्प्रेड कर लेंगे। एक एक करके हमने जो मोमो तैयार किए हैं उन्हें इस पर रख लेंगे और इसे ढककर करीब 10 से 15 मिनट तक स्टीम करेंगे। और हाँ, फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे वरना पानी जो है वो ड्राई हो जाएगा और हमारे मोमो अच्छे से पक नहीं पाएँगे। अब इसे एक दो बार चेक करते रहेंगे कि मोमो अच्छे से पके हैं या नहीं।
जब ये अच्छे से पक जाए तो गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इन्हें गर्मा गर्म सर्व करेंगे लहसुन की चटनी और वाइट मेयो के साथ। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हाँ, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इस तरह की लो बजट में टेस्टी रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।